एफआईआर हुई है उसकी कॉपी तो अभी अवेलेबल नहीं है और मीडिया से ही पता लगा है कि एफआईआर दर्ज हुआ है। तो अभी क्या है नहीं है मेरे पास कोई ऑफिशियल कम्युनिकेशन है नहीं ना पुलिस आ, मेरे से पूछताछ करने आई है। अगर पुलिस आएगी तो हम कोऑपरेट करेंगे उसमें जो भी बात होगी बताएँगे। लेकिन अभी तक इस तरह का कोई कहीं अवेलेबल भी नहीं है एफआईआर की कॉपी जहाँ तक मुझे पता है और शिकायत हुई है मेरे खिलाफ।
हम्म। लेकिन सोशल मीडिया पर काफ़ी कुछ कहा जा रहा है, लिखा जा रहा है आपके बारे में।
हम्म।
किस बयान को लेकर था थोड़ा वो बता दीजिए और ऐसा क्या था उस बयान में जो इतना बखेड़ा खड़ा हुआ?
क्या क्या था? सबसे पहले तो ये सवाल मैं पूछता हूँ आपसे कि जितने ये शिवलिंग को लेकर था ज्ञानवापी जो मस्जिद है उसमें कथित शिवलिंग अभी supreme court ने भी नहीं कहा है कि वो शिवलिंग है या क्या है तो मौलाना साहब कह रहे हैं फवारा है साधु बाबा कह रहे हैं कि शिवलिंग है हम्म, तो साधु बाबा ये भी कह रहे हैं कि उसमें छेड़छाड़ हुई है हम्म, तो पहले ये तो दोनों को बताना पड़ेगा कि ये छेड़छाड़ हुई है तोड़ा गया है या काटा गया है।
हम्म। हम्म।
ये तो उनसे पूछा जाना चाहिए। कई दिन से शाम में बैठते हैं टेलीविज़न चैनल्स पे और धर्म गुरु लोग दोनों धर्म के मैं कह रहा हूँ हम्म, वो साबित करने लगे क्योंकि काम है आर्ट हिस्टोरियन का ये हिस्टोरियन का काम है कि हिस्टोरियन आर्कियोलॉजिस्ट ये बताएगा ना एक्सपर्ट प्रोफेशनल सब।
हम्म।
तो इन दो दोनों तरफ़ के धर्म गुरुओं से पूछिए उसी में उसका जवाब शामिल है कि अगर तोड़ा गया है तो उसका इंटरप्रिटेशन अलग होगा काटा गया है तो उसका इंटरप्रिटेशन अलग होगा। अगर तोड़ा गया रहता तो वो इवन नहीं होता है ना वो तिरछा टेढ़ा मेढ़ा इस तरह का होता।
हम्म।
जैसे जितने बुद्धिस्ट मूर्तियाँ हैं जो टूटी फूटी मिली हैं जाके देखिए किस तरह से तोड़ा गया है। तो प्राइमा फेसी देखने में लग रहा है कि काटा गया है मतलब कोई जानबूझ के इंटरनेशनली किसी को चिढ़ाने के लिए काटा है। और उसमें पाँच कट्स भी लगे हुए हैं और शायद ये पहली तरह का ऐसा अगर यदि फिर वही रिपीट कर रहा हूँ यदि यह शिवलिंग है तो ये ये भारत का पहला ऐसा शिवलिंग होगा जिसमें इस तरह का कट मार्क लगा हुआ है। मैंने क्या लिखा था? यदि ये शिवलिंग है तो लगता है शायद शिव जी का भी खत किया गया होगा खतना। तो क्यों किया गया?
खतरा
नहीं क्यों किया गया? पहले सुनिए अभी बात कंप्लीट भाई ये ये सीरियस मैटर है ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है मेरी व्याख्या है।
हम्म।
कोई भी इन्वेडर जब आता है तो सबसे पहला काम क्या करता है? आपके घर जाके खाना खाता है बिरयानी खाता है खीर खाता है। ये सबसे पहला काम होता है कि वो जो पराजित समुदाय है उसके सिंबल्स को तोड़ता है ब्रेक करता है।
तो जो लोग कह रहे हैं कि वहाँ पे मंदिर था, तोड़ के मस्जिद बनाया गया, तो तोड़ा गया ना, तोड़ा गया अगर है तो।
हम्म।
लोग कह रहे हैं कि किसके ज़माने में, तो अब सवाल उठता है तो भाई औरंगजेब का नाम आ रहा है। तो अगर तोड़ा गया, लोग कह रहे हैं कन्वर्जन भी हुआ, तो कन्वर्जन में क्या होता है? अगर आप क्रिश्चियन बनते हैं तो बैप्टिज्म होगा, ईसाई बनते हैं तो उसका खतना होगा, सवर्ण है तो उसका रिचुअल होता है, जनेऊ होता है, यज्ञोपवीत संस्कार। तो अगर शिवलिंग होगा तो एक तो शिवलिंग का आकार उस तरह का नहीं है, जाके यहाँ पे जो है ना ऐसे लग रहा है गोल सा यहाँ कुछ है, हाँ, टोपी ऐसा लग रहा है कुछ, हाँ?
टोपली से कुछ रख
तो मेरा ये कहना है कि जो मुस्लिम समुदाय भी अगर था तो वहाँ का लोकल पॉपुलेशन, जो ब्राह्मण होंगे, चाहे किसी समुदाय के लोग होंगे, क्षत्रिय होंगे, दलित होंगे, कोई भी होंगे, उसको चिढ़ाने के लिए उसने काट दिया होगा। तो अगर काटा गया तो उसका इंटरप्रिटेशन अलग हो गया। मुसलमान के अगर लिंग है उसको काटेगा तो क्या करेगा, कहेगा उसको। तो मैं जो कहने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर धार्मिक भावना आहत होती तो तो मुस्लिमों की भी धार्मिक भावना आहत होनी चाहिए थी। ये कुछ किसके मतलब करोड़ों हिंदुओं, जैसे लगता है जाति जनगणना तो अब तक कराए नहीं, एक ही सेकंड में करोड़ों हिंदू आ जाता है, करोड़ों हिंदू। अब मैं एक आपको दिखा रहा हूँ पोस्ट, एक साहब हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के फॉर्मर स्टूडेंट हैं, उनका नाम है जसप्रीत सिंह मट्टा, सरदार जी हैं, और ये लगातार मुहिम चलाए हुए हैं। लिखते हैं कि इससे मेरी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची है। अगर डॉक्टर रतन लाल पे धारा एक सौ तिरपन ए, दो सौ पंचानवे ए और आई पी सी के अन्य धाराओं के तहत मामला दर्ज किया जाता है और उनके खिलाफ मामला चलाया जाता है तो मैं इसकी सराहना करूंगा। ये आदमी दिल्ली यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ है, ट्विटर पे, फेसबुक पे लगातार जो है ये चला रहा है। अब इनसे पूछिए कि आपकी धार्मिक भावना ठेस ठेस लग गई? सरदार जी हैं। जब जब सिख किसान जब आंदोलन कर रहे थे उस समय उनको खालिस्तानी, आतंकवादी क्या-क्या कहा जा रहा था, उस समय इनकी धार्मिक भावना को ठेस नहीं लगी थी। और मैंने एक बात कही है, मेरा इंटरप्रिटेशन है as as a student of history, कोई उसको देखेगा क्या बोलेगा कि तोड़ा हुआ है कि काटा हुआ है। As as a student of history मैंने एक व्याख्या दी है तो ठेस लग गई। अरे भाई मेरा तो बहुत गार्डेड लैंग्वेज है, यदि लगता है शायद। अरे धार्मिक भावना पे जो तो अटैक किया हो तो गौतम बुद्ध के बाद से आई है, रविदास, कबीर, फूले, अंबेडकर, पेरियार, उन्होंने ऐसी की तैसी कर दी है पूरा। भारत सरकार अंबेडकर साहब की किताब छापती है, मैं तो नहीं छापता ना, तो रिडल्स ऑफ हिंदुइज्म और रेवोल्यूशन काउंटर रेवोल्यूशन पढ़िए जाके।
तो उससे उससे ठेस नहीं लगती है। हमने एक व्याख्या दी है। रामकृष्ण के बारे में अंबेडकर क्या लिखे एक बार पढ़िए तो सही। वही नहीं, छोड़िए, चलिए खजुराहो, वहाँ सब खड़े होके उसमें से एक फोटो निकाल के अगर मैं लिख दूं कि ये भी हमारे संस्कृति का पार्ट है, कोई कह दे मैं धार्मिक भावना ठेस लग गई। अब कुत्ता पे कुछ बोल देंगे तो बोला धार्मिक भावना ठेस लग गई, वो तो भैरव की सवारी है। उल्लू, चूहा, मतलब यहाँ तो कुछ भी कह दीजिए, किसी की भी धार्मिक भावना ठेस लग सकती है। स्मार्ट लगने पे मार दिया जाता है, उसमें ठेस नहीं लगती है भावना। मूछ रखने पे मार दिया जाता है। पुलिस ऑफिसर जो है तो शादी में जो है उसको पुलिस बुलानी पड़ती है घोड़ी चढ़ने के लिए। वहाँ इस देश में कोई ठेस नहीं लगता है किसी को। तो ये जो मैंने जो आपको बताया है, तो ये धर्म है या राजनीति है? सरदार जी के धार्मिक भावना ठेस लगा हुआ है, तो धर्म से ज़्यादा राजनीति है इसमें। वो मुझे टारगेट क्यों किया जा रहा है? मैं आपके सामने यहाँ बैठा हुआ हूँ, मैंने कहा कि अगर पुलिस आएगी मैं कोऑपरेट करूँगा, उनको लगता है कि मेरी गिरफ्तारी हो जानी चाहिए, बहुत बड़ा अपराध हो गया है, तो करें।
तो सर लोगों की धार्मिक भावनाएं इतनी ज़्यादा नाजुक कैसे हो गई हैं कि इतनी छोटी छोटी बातों से उनको फ़र्क पड़ने लगा है, जबकि एक स्वतंत्र देश में अभिव्यक्ति की आज़ादी हर किसी के पास है। अगर कोई कुत्ते को पूज भी रहा है तो दूसरा इंसान उसको कुत्ता कह सकता है।
हाँ, रावण को आप जला देते हैं तो धार्मिक भावना ठेस, आदिवासी के देव कुलगुरु हैं, तो होलिका दहन महिला जला देते हैं सिंबॉलिक, जश्न मनाते हैं, सरकार छुट्टी भी देती है। मैंने पहले कहा कि धर्म से आता राजनीति है, ये आपकी भावना नहीं है, ये छुई मुई है, छुई मुई है। कुछ भी बोल देंगे ठेस हो गया। अरे मुझे पता है आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आप मेरे थ्रू जो है ना लोगों को साइलेंट करना चाहते हैं कि रतन लाल को एक बार धमका देंगे तो बहुत लोग डर जाएंगे, कोई कुछ लिखेगा ही नहीं, बोलेगा ही नहीं, तो डरेगा मैं नहीं इधर हैं। तो जिनको जो करना है वो करे। मुझे कानून में विश्वास है और मैंने तो लिखा है प्रधानमंत्री जी को भी कि एक दो आदमी आएगा तो हम तो बातचीत कर लेंगे, सुरक्षा अपना डंडा से भी कर लेंगे, लेकिन कुछ लोग आजकल झुंड में छुप के हमला करते हैं, तो या तो एक छप्पन वाले हैं मुझे बॉडीगार्ड दो दीजिए, और नहीं तो एक छप्पन के लाइसेंस दीजिए। झुंड आएगा तो उसका हिसाब किताब करना पड़ेगा ना। मैं निराश नहीं करूँगा, मैंने लिखा है प्रधानमंत्री जी को।